मुस्लिम देशों और फ्रांस के बीच पैगंबर मोहम्मद का कार्टून विवाद अब भारत पहुंच गया है। फ्रांस के राष्ट्रपति एमेन्युअल मैक्रों के खिलाफ मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में जोरदार प्रदर्शन किया गया। बीते गुरुवार को भोपाल के इकबाल मैदान में बड़ी संख्या में लोग जुटे और सभी ने नारों के साथ विरोध प्रदर्शन किया। बताया जा रहा है कि यह जोरदार और बड़ा प्रदर्शन भोपाल मध्य प्रदेश के कांग्रेस विधायक आरिफ मसूद ने करवाया था। इस प्रदर्शन में लोगों ने फ्रांस के राष्ट्रपति के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। फ्रांस में पैगंबर मोहम्मद पर की गई टिप्पणी के खिलाफ लोगों ने प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन का वीडियो सोशल मीडिया पर देखते ही देखते वायरल हो गया। इन हजार लोगों ने इस्लाम को बचाने के नारे लगाए। इस प्रदर्शन पर पुलिस ने काफी सख्ती दिखाते हुए लोगों को डिटेन किया और विधायक आरिफ मसूद के साथ उनके कई समर्थकों को हिरासत में ले लिया है। पुलिस ने आरोप लगाया है कि इन लोगों ने कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन किया है और उनके खिलाफ मुकदमा भी दायर किया है। दूसरी तरफ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी इस प्रदर्शन को लेकर ट्वीट किया है। उन्होंने ट्वीट कर बताया कि मध्य प्रदेश शांति का टापू है और इसकी शांति को भंग करने वालों से हम पूरी तरह सख्ती से निपटेंगे। बताते चले कि इस पूरे विवाद की शुरुआत तब हुई जब 16 अक्टूबर को फ्रांस में पैगंबर मोहम्मद का कार्टून अपनी क्लास में दिखाने वाले शिक्षक की गला काटकर बेरहमी से हत्या कर दी गई थी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरें देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।